कॉंपेर दे फ्रेक्शन 5 x 9 और 6 x 11 कहने का अर्थ कि 5 x 9 और 6 x 11 में कौन बला है और कौन छोटा है कॉंपेर करना तो कॉंपेर करने की बात कहा जाए तो हम लोग इसमें सबसे अच्छा मेथड जो होता है क्रोस मल्टिप्लाइंग मेथड होता है तोहम लोग बस वही क्रोस मल्टिप्लाइंग मेथड से प्राथ करेंगे इसको by cross multiplying method we get we get 5 by 9 माल लते हैं इसको box दिया हुए ठीक है 6 by 11 अब इसको क्या करना है cross करना है 5 को cross किजिए 11 से box बना लते हैं बीज में 9 into 6 55 और 54 अब बताईए 55 ग्रेटर है या 54 ग्रेटर है 55 ग्रेटर है तो साइन कैसे लगाना है अब दीके ग्रेटर का साइन जिधर इसका मुख फेस बड़ा है उधर बड़ा कर चीन लगा देगे यह देकना इज़र फैला हुआ है मतलब क्या इज़र बीग एरिया है इज़र इसमॉल एरिया है तो बीग नमबर में बीग एरिया घुमा देना मेरा बीग हो गया यह स्मॉल हो गया 55 यहां क्या है बड़ा है 55 किसके सामने है तो 5 by 9 तेस्थे हम लोग कहा सकता है कि 5 by 9 मेरा क्या हो गया greater than हो गया hence hence 5 by 9 greater than 6 by 11 ओके प्रखए और्र दो weekends हूए झाल।